भारतीय जनता पार्टी के विधायक राजू सिंह ने अगर Bihar Police के सामने आकर सरेंडर नहीं किया तो वही हाल होगा जो Manish Kashyap का हुआ। अब Manish Kashyap का मामला याद कीजिए, वो पुलिस की गिरफ्त से भाग रहे थे और पुलिस वाले उसके बाद Manish Kashyap के घर की कुर्की जब्ती करते हैं, उनके घर के दरवाजे को, खिड़कियों को तोड़ने लगते हैं, उखाड़ देते हैं और इसके बाद Manish Kashyap सरेंडर करते हैं। अब पूरी तैयारी चल रही है कि BJP MLA जो है Raju Singh, इनके घर की कुर्की जब्ती की जाएगी, इनके आवास को जाकर पुलिस वहां पर तोड़ेगी, तोड़फोड़ करेगी, वहां पर दरवाजा खिड़की तोड़कर पुलिस उखाड़ लेगी, जो कुर्की जब्ती का प्रक्रिया होता है उसको किया जाएगा। यह चर्चा चल रही है। अब एक और कहानी चल रही है कि तुलसी राय और जो Raju Singh हैं, इन दोनों लोगों का मामला बड़ा पुराना है। भाजपा के कई नेता खुलकर Raju Singh के समर्थन में है। वो कह रहे हैं कि तुलसी राय खुद एक कुख्यात है और उस इलाके में वो एक दबंग है और तुलसी राय की कहानी वो बताते हैं। तो कई लोग Raju Singh को कह रहे हैं कि Raju Singh वाकई में गलत आदमी है। अब हमने इसके बारे में काफी कुछ पढ़ा, काफी कुछ हमने कहानी खोजा, तो पता लगा कि यह सारी की सारी कहानी की शुरुआत लालू यादव के बिहार सरकार में मुख्यमंत्री रहते हुए, मतलब कि लालू राज के दौरान शुरू हुई थी। आगे आपको सब कुछ बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारा परिचय। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं।
कान्हा सेल्स लेकर आए हैं fridge, AC, sofa, bed, dining table तथा अन्य सभी प्रकार के लेटेस्ट और ब्रांडेड फर्नीचर और होम अप्लायंसेस होलसेल दाम में। शादी में उपहार देना हो या फिर अपने घर को सुसज्जित करना हो, अभी आए कान्हा सेल्स, जो कि स्थित है रिद्धि सिद्धि कॉम्प्लेक्स, राजेंद्र मोड़, गोपालगंज में, तथा एक और ब्रांच उपलब्ध है रेल पहिया कारखाना के पास, दरोगा राय चौक, दरियापुर, सारण में। अन्य किसी भी जानकारी के लिए नीचे दिए हुए तीनों नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।
सबसे पहले Raju Singh और तुलसी राय का मामला समझिए। अब तुलसी राय और Raju Singh, ऐसा नहीं है कि यह अदावत की लड़ाई दो दिन की है या चार दिन की है या किसी एक तिलक समारोह में Raju Singh और तुलसी राय के बीच भगझक हो गई, उसके बाद Raju Singh ने तुलसी राय को उठवा लिया, बल्कि यह सालों पुरानी बात है। अब कहा जाता है कि लालू यादव की जब सरकार थी तब तुलसी राय उस इलाके में एक ऐसा चेहरा था जिसकी तूती बोलती थी। तूती बोलती थी का मतलब कि एकदम दबंग चेहरा, एक चेहरा जो उस वक्त पर उस इलाके में छाया हुआ था। दूसरे तरफ थे Raju Singh. अब Raju Singh और तुलसी राय दोनों लोगों ने अपने अपने हिसाब से एक वर्ग को चुना, या कहिए कि अपने समाज को, अपने वर्ग को चुना, और दोनों लोगों ने अपने अपने वर्ग और समाज की लड़ाई के खातिर अपने आप को आगे बढ़ाकर स्थापित किया और यहीं से दोनों के बीच की लड़ाई की शुरुआत होती है। अब जो तुलसी राय है वो तुलसी राय कहते हैं कि राजू सिंह ने हमारा अपहरण करवाया। अब राजू सिंह के समर्थक कह रहे हैं कि तुलसी राय या तुलसी राय जैसे किसी भी आदमी का कोई दूसरा आदमी अपहरण क्या कराएगा, जो खुद कई अपहरण करवा कर बैठा है, जो खुद कई मामलों में अपराधी है, कई मामलों में उसको मास्टरमाइंड माना गया है। अब आते हैं राजू सिंह की कहानी पर कि राजू सिंह के साथ अब क्या कुछ होगा और अब तक क्या कुछ हुआ। अब तक की जानकारी के अनुसार राजू सिंह फरार है, इनका कोई अता पता नहीं है। Bihar Police इनको चारों तरफ ढूंढ रही है। विशेष टीम का गठन हुआ है कि राजू सिंह को कैसे भी पकड़िए। बीजेपी के मुजफ्फरपुर के नेता राजू सिंह के समर्थन में अब भी हैं। वो कह रहे हैं कि राजू सिंह के साथ केवल जानबूझकर उनको फंसाने के लिए तुलसी राय के सहारे यह सब कुछ कराया जा रहा है। और अब राजू सिंह के घर में हरियाणा नंबर की गाड़ी पाई जाती है। पुलिस कहती है कि इस गाड़ी का विवरण दो, नहीं तो एक और एफआईआर होगा, चोरी का एफआईआर, क्योंकि हरियाणा नंबर की गाड़ी पुलिस का मानना है कि राजू सिंह की नहीं है, हो सकता है ये गाड़ी चोरी की हो। अब एक और मामला कि राजू सिंह अगर गिरफ्तारी नहीं देते, अगर पुलिस के सामने नहीं आते तो पुलिस कुर्की जब्ती कर देगी। इस चीज की चर्चा एकदम तेज है। कहा जा रहा है कि उसी प्रकार से होगा जैसे Manish Kashyap पुलिस के सामने नहीं आ रहे थे, वो फरार चल रहे थे, पुलिस उनके घर पर पहुंचती है, इसके बाद Manish Kashyap का सरेंडर होता है। कहा जा रहा है कि एकदम उसी प्रकार से अगर राजू सिंह अपनी गिरफ्तारी नहीं देते, Bihar Police उनको पकड़ नहीं पाती है, तो फिर कुर्की जब्ती की कार्रवाई होगी। फिलहाल मौजूदा वक्त पर राजू सिंह के जो करीबी लोग हैं, जो राजू सिंह के करीबी रिश्तेदार हैं, उन रिश्तेदारों पर, उन लोगों के घरों पर पुलिस छापा मार रही है। मुजफ्फरपुर से लेकर पटना तक और कई अलग-अलग हिस्से में लगातार छापेमारी हो रही है। अब आगे देखते रहिए कि राजू सिंह कब तक पकड़े जाते हैं या फिर इनका भी हाल Manish Kashyap के जैसे होता है, मतलब कि घर की कुर्की और जब्ती होती है। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप Janta Junction के साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।